हाय हेलो और आप सभी का बहुत स्वागत है आज के हमारे सेशन में, जो कि है financial markets की case study. मैं उम्मीद रखती हूँ कि ये चैप्टर आप बिल्कुल पढ़ चुके हो और आपको बिल्कुल समझ में आया है, ठीक है। अगर कोई भी डाउट्स है तो ऑलवेज आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हो, हम उसको आपके लिए बिल्कुल सॉल्व करेंगे। अब ये जो चैप्टर है बहुत ही छोटा सा चैप्टर है, क्योंकि आप भी जैसे कह रहे थे इसमें काफ़ी टॉपिक्स जो है डिलीटेड है, हमने तो आपको सारे के सारे टॉपिक्स कराए हैं, लेकिन इस चैप्टर की अगर case studies की बात की जाए तो case studies में इसमें से बहुत ही कम तरीके की case studies यहाँ पे आती है। जनरली जो प्रेफर किया जाता है डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछना जो है वो यहाँ पे प्रेफर किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर case studies की बात करें financial markets में, तो कुछ जो simple type of case studies यहाँ पे आती है वो हम आपको यहाँ पे बताएंगे। जैसे सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे अगर देखा जाए तो वो है यूनिकॉर्न सिक्योरिटीज लिमिटेड के बारे में। अब देखिए हम क्या करते हैं, तो समय बचाने के लिए हम जो है इसके डायरेक्ट क्वेश्चंस यहाँ पे पहले पढ़ते हैं, राइट, उसके बाद हम केस को पढ़ते हैं। इससे क्या होता है कि हमारा काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे समय बच जाता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, क्वेश्चन ये कहता है कि identify the step of trading procedure जो कि यूनिकॉर्न सिक्योरिटीज ने यहाँ पे फॉलो नहीं किया है, right, has not been followed, उन्होंने जो प्रोसेस फॉलो नहीं किया है, राइट। और उसके अलावा सेकंड यहाँ पे क्वेश्चन है कि कौन सी एपेक्स स्टैट्यूटरी बॉडी है कैपिटल मार्केट में जिसको कस्टमर यहाँ पे अपने ग्रीवेंसेस बता सकते हैं। ग्रीवेंसेस मतलब प्रॉब्लम्स, दिक्कत, कोई कंपनी है चीट कर रही है, फ्रॉड कर रही है, या फिर कोई कंपनी, अ, यहाँ पे प्रोसेसेस को ठीक से फॉलो नहीं कर रही है, तो किसको आप जाके कंप्लेन कर सकते हो। अब यहाँ पे क्वेश्चन टू का आंसर देने के लिए मुझे केस पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है। हम सभी को पता है कि अगर कैपिटल मार्केट की बात करें तो कैपिटल मार्केट में एक ही apex, the top most institute जो पूरे कैपिटल मार्केट को कंट्रोल करती है, पूरे कैपिटल मार्केट के रूल्स एंड रेगुलेशंस गवर्न करती है, वो एक ही है, that is SEBI, Securities and Exchange Board of India. तो यहाँ पे भाई साहब केस भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, एक क्वेश्चन तो आपने बिना केस पढ़े ऑलरेडी आंसर कर दिया। तो अब यहाँ पे केस में हमें एक ही चीज़ देखनी है कि यूनिकॉर्न सिक्योरिटीज ने क्या प्रोसेस या कौन सा स्टेप ऑफ प्रोसेस है जो यहाँ पे फॉलो नहीं किया, राइट। तो यूनिकॉर्न सिक्योरिटीज की बात करें तो यूनिकॉर्न सिक्योरिटीज जो है एस्टैब्लिश हुई थी टू डील इन सिक्योरिटीज। अब इन्होंने अपने आप को, अ, एनएसई के साथ और बीएसई के साथ रजिस्टर भी किया to trade in securities, right. उसके बाद जो सीडीएसएल और N E, N, N S D L है, जो हमारे डीपीज है, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स है, राइट, इनके साथ भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया।
ठीक है, फर्स्ट थ्री इयर्स ने इन, इन्होंने बिजनेस सक्सेसफुली डेवलप किया। बिजनेस डेवलप करने के बाद इन्होंने अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो है वो यहाँ पे बदल दिए। क्या किए? चेंज किए। तो अब उसके बाद कुछ जो कस्टमर्स है वो यहाँ पे कंप्लेन करने लगे कि हमने जो है आपके कंपनी के शेयर्स खरीदे, अब शेयर्स का जो पैसा है वो भी हमने यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दिया है, वो भी हमने यहाँ पे पे कर दिया है, फिर भी ये शेयर्स जो है हमारे डीमैट अकाउंट में अभी तक ट्रांसफ़र नहीं हुए। मतलब शेयर्स का पैसा दे दिया, सब प्रोसेसेस हो गए, बट फिर भी जो इन्वेस्टर्स है जिन्होंने ये शेयर्स को परचेस किया था उनके अकाउंट में ये शेयर्स फिर भी यार रिफ्लेक्ट नहीं हो रहे, ट्रांसफ़र नहीं हुए, राइट। तो ऑब्वियसली एक दिक्कत है, तो कस्टमर्स जो है कंपनी के कस्टमर केयर में कॉल करके कंप्लेन करने लगे। अब जब कस्टमर की कंप्लेन आई तो कंपनी ने बार-बार लगातार उनको प्रॉमिस किया कि नहीं भाई, हम जो है आपके शेयर्स है, आपके शेयर्स ट्रांसफ़र कर देंगे, बिल्कुल दिक्कत मत लीजिए। बट उसके बाद भी काफ़ी समय तक ये जो मैटर है वो खींचता गया, ठीक है। तो मतलब कस्टमर ने पैसे दे दिए, राइट, पूरे पैसे पे कर दिए, फिर भी शेयर्स ट्रांसफ़र नहीं हुए, तो कस्टमर्स ने इन्फॉर्म किया, कस्टमर केयर में प्रॉब्लम रजिस्टर किया, उसके बाद भी ये मैटर खींचता चला जा रहा है, खींचता चला जा रहा है और शेयर्स यहाँ पे अभी तक ट्रांसफ़र नहीं हुए, ठीक है। तो इसकी वजह से ऑब्वियसली कस्टमर का जो कॉन्फिडेंस है कंपनी पे वो इरोड मतलब ख़त्म हो गया। अब देखिए कोई भी कंपनी है अगर वो कोई प्रॉपर प्रोसेस फॉलो नहीं करती या शेयर्स ट्रांसफ़र नहीं करती या डिविडेंड ट्रांसफ़र नहीं करती या डिविडेंड डिक्लेयर नहीं करती, ऐसा कोई भी काम करती है तो जाहिर सी बात है उनकी गुडविल चले जाती है। इन्वेस्टर्स कॉन्फिडेंस जाने के कारण फ्यूचर में इन्वेस्ट मिलने में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे दिक्कत आ जाती है। तो कंपनीज को जाहिर सी बात है ऐसा बिल्कुल अपने इन्वेस्टर्स के साथ नहीं करना चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सवाल ये है कि कौन सा ऐसा स्टेप है जो यूनिकॉर्न लिमिटेड ने फॉलो नहीं किया। तो स्टेप जो उन्होंने फॉलो नहीं किया बहुत ही सिंपल है, that is transfer of shares to demat account directly by broker, ठीक है। वन ऑफ द प्रोसेसेस का स्टेप ये है कि वंस आपको पैसा आ गया, बाकी सारी फॉर्मेलिटीज हो गई, तो आपको ये शेयर्स इमीडिएटली जो शेयर होल्डर्स है, जो इन्वेस्टर्स है, जिन्होंने आपके शेयर्स परचेस किए हैं, आपको ये शेयर्स इमीडिएटली उनको यहाँ पे ट्रांसफर करना है। बट फिर भी आपने ट्रांसफर यहाँ पे ये शेयर्स को नहीं किया। तो ऑब्वियसली एक बहुत ही बड़ी दिक्कत है जिसके कारण ये पूरे इश्यूज आए। ऑब्वियसली कंपनी को इससे फ्यूचर में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। ठीक है, बहुत ही सिंपल सवाल था, एक आंसर तो ऑलरेडी आपको पता था। देखिए बहुत बार ऐसे होता है कि बड़ी लंबी चौड़ी case study देख के लगता है अरे यार ये डिफिकल्ट है, तो लेंथ ऑफ क्वेश्चंस पे मत जाइए, ठीक है। और इसीलिए ये सब क्वेश्चंस को पढ़ना पहले ज़रूरी होता है बिफोर आप यहाँ पे केस पे जाओ, ठीक है। चलिए जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि है क्वेश्चन नंबर टू। अब क्वेश्चन नंबर टू में क्या पूछा गया है, तो सबसे पहली चीज़ ये पूछी गई है कि कौन सा प्रोसेस यहाँ पे बताया गया है वो आप हमें बताइए, राइट। सेकंड क्वेश्चन ये पूछा गया है कि कोई भी दो रीजन दीजिए कि Supriya why while dealing with shares in physical form has been stopped. ठीक है, फिजिकल फॉर्म में हम शेयर्स को क्यों यूज़ नहीं कर रहे हैं, क्यों शेयर्स को यहाँ पे डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट किया जा रहा है, क्यों शेयर्स के लिए डी डीमैट अकाउंट यहाँ पे ओपन किया जा रहा है, ठीक है, ये यहाँ पे पूछा गया है। ओके, चलिए फर्स्ट जो क्वेश्चन है identify and state the process. अब हम केस पे जाते हैं। केस क्या कहता है, तो सुप्रिया की जो ग्रैंड मदर है जो अनवेल थी, उन्होंने उनको कॉल किया और उनको एक तोहफा दिया, ठीक है। सुप्रिया की ग्रैंड मदर ने किसको तोहफा दिया, सुप्रिया को तोहफा दिया। तोहफे में उन्होंने क्या दिया, तो बहुत सारे यहाँ पे क्रम्बल्ड शेयर सर्टिफिकेट्स, एक ऐसे पैकेट था उसमें बहुत सारे पेपर्स थे। सुप्रिया ने पेपर्स खोले तो पता चला अरे यार ये तो बहुत सारे शेयर सर्टिफिकेट्स है, राइट। उसके बाद उसकी ग्रैंड मदर ने उसको बताया कि भाई ये जो है ना आपके ग्रैंडफादर जो है, आपके जो दादाजी है वो छोड़कर गए थे, तो अब ये मैं आपको सौंप रही हूँ, ठीक है। अब as no trading is now done in physical form, अब आपको तो पता है कि अभी जो ट्रेडिंग होती है कोई भी शेयर सर्टिफिकेट या कोई भी यहाँ पे पेपर वर्क फिजिकल फॉर्म में नहीं होता, सारी चीज़ें यहाँ पर डिजिटलाइज हो गई है। तो इसीलिए सुप्रिया को जानना था कि उसको ये डिजिटल फॉर्म में अगर कन्वर्ट कराना है तो कौन सा प्रोसेस है जो उसको यहाँ पे फॉलो करना होगा, राइट। तो ये शेयर सर्टिफिकेट्स है, पेपर फॉर्म में है, पेपर फॉर्म से अगर उसको डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो कौन सा प्रोसेस होता है। अरे सिंपल सी बात है मेरे दोस्त, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं डीमटीरियलाइजेशन ऑफ शेयर्स। डीमटीरियलाइजेशन क्या प्रोसेस है, तो जब आप फिजिकल शेयर्स को डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करते हो तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं बेटा, इस प्रोसेस को डीमटीरियलाइज कहते हैं, राइट। क्यों ये डिसीजन लिया गया था कि हम शेयर्स को फिजिकल फॉर्म में नहीं इशू करेंगे या नहीं ये फिजिकल सर्टिफिकेट यूज करेंगे, क्यों ये डीमटेरियलाइजेशन का डिसीजन लिया गया था, तो उसके पीछे बहुत सारे रीजंस थे। एक तो ये शेयर सर्टिफिकेट्स का चोरी हो जाना, ठीक है, या तो यहाँ पे अगर आप एक्सेसिव पेपर वर्क कहो, बहुत ज़्यादा पेपर वर्क होता था, उसकी वजह से जो यहाँ पे शेयर्स का काम होता था, ठीक है, उसमें ज़्यादा समय लगते थे, शेयर्स ट्रांसफ़र करने में भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे समय लगता था, ठीक है, जो अभी टी प्लस टू हो चुका है। उसके बाद जो तीसरी यहाँ पे रीज़न आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो वो है let us से यहाँ पे फ्रॉड, ठीक है, उसके अलावा डैमेज ऑफ पेपर, बहुत सारे रीजंस है, इसमें से आप कोई भी यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। देखिए फिजिकल फॉर्म में जब शेयर सर्टिफिकेट होते थे, पेपर का टुकड़ा था, डैमेज हो सकता था, फट सकता था, खराब हो सकता था। उसके अलावा अगर थेफ्ट की बात करें, पेपर का चोरी हो जाना, किसी और के हाथ लग गया, फिर क्या करोगे, राइट। बहुत ज़्यादा पेपर वर्क होना, उसमें बहुत ज़्यादा समय चले जाना, एक्सेसिव लीगल फॉर्मेलिटीज़ हो जाना, ऐसे बहुत सारे रीजंस थे। आप उनमें से कोई भी टू रीजंस यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, जहां पे कहा गया है कि रेशु के जो पापा है उन्होंने गिफ्ट किए share certificates of a large cement company Reshu को, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे तोहफे बहुत मिल रहे हो, तोहफे में देखिए मिल क्या रहा है, शेयर्स। तो पहले ऐसे होता था, आज भी ऐसे होता है कि बहुत सारे लोग जो है अपने बच्चों को जैसे F D, R D, gold देते हैं, वैसे शेयर्स भी एक तरीके से एक एसेट है। तो बहुत सारे लोग अपने बच्चों को आज भी ये एसेट के तौर पे गिफ्ट करते हैं, ठीक है। तो वैसे ही रेशु के पापा ने किया, ठीक है, उनको ये शेयर्स गिफ्ट किए। अब सिक्योरिटीज जो है वापस यहाँ पे भाई साहब फिजिकल फॉर्म में थी, राइट। तो उसका ऑलरेडी एक बैंक अकाउंट था एंड उसको यहाँ पे कोई भी अदर फॉर्म में सिक्योरिटीज पोजेस नहीं करनी थी। मतलब रेशु यहाँ पे रेगुलर डीलर इन शेयर्स या सिक्योरिटीज नहीं है। तो रेशु ने क्या कहा कि ये तो मुझे तोहफा मिला है, तो मुझे कोई इसको कन्वर्ट करना इनटू डिजिटल फॉर्म, एक डीमैट अकाउंट ओपन करना, ये मुझे नहीं करना है। मेरा ऑलरेडी एक बैंक अकाउंट है, मुझे ये शेयर जो है उसको बेचने हैं, मुझे ये शेयर जो है उसको बेचने हैं। तो वो एक रजिस्टर्ड ब्रोकर के पास भी गई। अब रजिस्टर्ड ब्रोकर ने उसको कहा कि एक ही ऐसी मैंडेटरी डिटेल है जो हर एक व्यक्ति जो शेयर्स में ट्रेड करना चाहता है उसके पास होनी चाहिए। तो कौन सी वो मैंडेटरी डिटेल्स है? भाई साहब ये बहुत इजी क्वेश्चन है, कभी भी याद रखना कि पैन नंबर जो होता है, ठीक है, हम कहते हैं ना पैन कार्ड, तो ये जो पैन नंबर होता है ये कोई भी डीलर के लिए आइडेंटिफिकेशन के लिए हमेशा मैंडेटरी कंपलसरी होता है। एक ऐसी डिटेल जो कोई भी व्यक्ति buying and selling and securities करे तो उसके लिए ये यहाँ पे बिल्कुल बिल्कुल मैंडेटरी होता है, ठीक है। जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि है क्वेश्चन नंबर फोर, जो कहता है कि बंधु लिमिटेड एक रियल एस्टेट कंपनी है, ठीक है। कभी फॉर्म हुई थी तो भाई साहब बैक इन 1960। कभी फॉर्म हुई थी? बैक इन 1960। अब 55 इयर्स उसको फॉर्म होके हो चुके हैं, तो ये कंपनी ने बहुत अच्छा अपना नाम कमाया है और बहुत ही अच्छी एक नीश मार्केट में सेट की है, जहाँ पे कस्टमर्स इनको मानते हैं, इनके ऊपर ट्रस्ट करते हैं, लॉयल्टी कस्टमर बेस है, सब कुछ। अब देखिए बहुत बार ऐसे होता है बिजनेसेस जैसे पुराने होते जाते हैं, ठीक है, और वो एक अच्छा काम करते हैं तो मार्केट में गुडविल, एक रेप्यूटेशन उनकी डेवलप हो ही जाती है। तो वैसे ही यहाँ पे बंधु लिमिटेड के साथ है, उनको अपने आप को इंडिया में एस्टैब्लिश करना था, तो उन्होंने डिसाइड किया कि भाई हम लोग एक काम करते हैं, अपनी सिक्योरिटीज़ को यहाँ पे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट करते हैं, सो that हम इंडियन मार्केट से भी फंड्स को यहाँ पे, पैसा मतलब फंड्स को यहाँ पे रेज कर सके। अब देखिए सबसे पहला लॉजिक ये लगाइए कि वो कह रहे हैं कि उनको इंडिया से पैसा रेज करना था, राइट। तो हो सकता है कि ये एक इंडियन कंपनी नहीं है, या हो सकता है कि उन्होंने अभी तक इंडियन मार्केट से पैसा रेज नहीं किया हो, ठीक है। सबसे पहली चीज ये है। अब सवाल क्या पूछा गया है कि यहाँ पे बंधु लिमिटेड का कुछ कंसर्न ही नहीं है। सेबी कौन से फंक्शंस परफॉर्म करेगा कि वो अपने इन्वेस्टर्स को प्र-, यहाँ पे कंफर्टेबल रख सके कि वो बंधु लिमिटेड कंपनी में इन्वेस्टमेंट करे। अब देखिए यहाँ पे स्टॉक एक्सचेंजेस में या स्टॉक मार्केट में इतने सारे कंपनीज के स्टॉक्स लिस्ट होते हैं, शेयर, सिक्योरिटीज, बहुत सारी लिस्ट होती है। अब इनमें से आप कितने कंपनीज को जानते हो? मैं अगर आपको अभी पूछूं कि, अ, लिस्ट ऑफ कंपनीज का नाम लिखिए जिनको आप जानते हो, 8, 10, 12 पे रुक जाओगे, बट वहाँ पे हजारों कंपनीज है जिनकी सिक्योरिटीज लिस्टेड है। अब वो क्या काम करती है, चलो ठीक है, ये सारा बेसिक बेसिक डेटा आपके पास होगा, बट उनकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या फ्रॉड कर सकती है, क्या ये कभी किया है, क्या मार्केट में कभी गलत किया, ये तो आपके पास नहीं होगा। तो ये सारा काम चेक करना, उस कंपनी का बैकग्राउंड चेक करना, ये सारा काम बेटा किसका है, तो सेबी का है, ठीक है। सेबी जो है अपने प्रोटेक्टिव फंक्शंस के द्वारा, सेबी बहुत सारे डिफरेंट फंक्शंस निभाता है, बट उसमें उनके जो प्रोटेक्टिव फंक्शंस है उसका काम है कि इन्वेस्टर्स और उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना, इन्वेस्टर्स के साथ फ्रॉड ना हो, ये देखना कि कंपनी कोई फ्रॉड या चीट नहीं कर रही है, कोई इनसाइडर ट्रेडिंग नहीं हो रहा है, ठीक है, इन्वेस्टर्स को उनके शेयर्स मिल रहे हैं, ये सारे जो फंक्शंस है ये सेबी के हैं, राइट। तो ये होते हैं प्रोटेक्टिव फंक्शंस जहाँ पे वो इन्वेस्टर्स उनके इंटरेस्ट, उनको पैसों को प्रोटेक्ट कर रही है कि उनके साथ चीटिंग्स और फ्रॉड ना हो और इन्वेस्टर्स का ये मार्केट में कॉन्फिडेंस रहे और खूब सारा इन्वेस्टमेंट हमें यहाँ पे स्टॉक एक्सचेंजेस के द्वारा मिलता रहे, ठीक है। Let us go to the next question. अब यहाँ पे भुवन की बात हो रही है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। भुवन को चांस मिला to buy new shares in the ratio one is to one, ठीक है। वन इज टू वन मतलब क्या कि मान के चलिए यहाँ पे let us से Bhuvan has हंड्रेड शेयर्स, ठीक है, ऑफ एबीसी लिमिटेड। तो उसको हंड्रेड इज टू हंड्रेड का रेशियो मिला कि आपके पास हंड्रेड शेयर्स ऑलरेडी है, ठीक है, ऑलरेडी परचेस्ड। तो आप new hundred shares of the same company purchase कर सकते हो। परचेस कर सकते हो मतलब कंपल्शन नहीं है, आपके पास मौका है, अगर आप एडिशनल हंड्रेड शेयर्स परचेस करना चाहते हो तो कंपनी ने आपको ऑफर किया है। तो ये existing share holders, existing share holders को जब भी आप न्यू इक्विटी शेयर्स इशू कर रहे हो तो ये उनको सबसे पहले ऑफर करना, इसको बेटा क्या कहते हैं, तो इस कंसेप्ट को कहते हैं राइट्स इशू। क्या कहते हैं बेटा इस कंसेप्ट को? राइट्स इशू। और कंपनीज एक्ट के द्वारा ये मैंडेटरी है कि अगर कंपनी कोई भी नए शेयर्स इशू करती है तो सबसे पहले उसको अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को ये ऑफर करना चाहिए। क्यों? क्योंकि उन्होंने आपके कंपनी में ट्रस्ट किया, कॉन्फिडेंस दिखाया, उनकी यहाँ पे ओनरशिप कम नहीं होनी चाहिए एक्सेट्रा। ठीक है, तो था ना बहुत ही सिंपल क्वेश्चन। अब आपको लगेगा मैम इतने सिंपल क्वेश्चंस, यस एग्जाम में ऐसे सिंपल क्वेश्चंस ही आने के ज़्यादा चांसेस है। ठीक है, तो उम्मीद करती हूँ ये लेक्चर बहुत ही इजी लगा होगा, बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। लेकिन जाते जाते एक सिंपल सा सवाल पूछ रही हूँ, देखते हैं भाई साहब आपके कंसेप्ट यहाँ पे कितने क्लियर है। ठीक है, क्वेश्चन यहाँ पे ये है that the primary market is also known as dash. ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन का जवाब है आपको नीचे मुझे कमेंट करके बिल्कुल बिल्कुल बताना है कि प्राइमरी मार्केट का और एक नाम है और वो क्या है। ठीक है, कमेंट ज़रूर करिएगा। और इसी के साथ आज का जो सेशन है हम ख़त्म करते हैं, दोबारा ज़रूर मिलेंगे, बट तब तक के लिए bye bye and have a nice day.